डियर स्टूडेंट्स, पिछले वीडियो में हमने देखा पॉइंटर अर्थमेटिक्स। पॉइंटर अर्थमेटिक में मैंने आपको बताया पॉइंटर में अर्थमेटिक ऑपरेशन कौन-कौन से लगाए जा सकते हैं और कौन से ऑपरेटर यूज किए जा सकते हैं। आई बटन पे जाएं और पिछले वीडियो को चेक कर सकते हैं आप। आज की वीडियो में हम लेके चलेंगे pointer versus array. Pointer versus array जो टॉपिक है ये अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट और एक इंटेलिजेंट टॉपिक है। देखो पॉइंटर वर्सेस एरे मैंने रखा है तो पॉइंटर बनाम एरे, इसका दोनों का मतलब क्या है, दोनों में फर्क, दोनों आ, कैसे आपस में जुड़ते हैं, ये मुझे आज बताना है। एक्चुअली एक छोटी सी डेफिनेशन बनती है जो आपको यहाँ पे प्रूफ हो जाएगी। वो डेफिनेशन ये है कि द एरे का जो खुद का नेम है, मतलब the name of array is always a pointer constant that stores the address of very first element of array. मैंने बहुत आसान कर दी डेफिनेशन। एक कांस्टेंट है एरे का खुद का नाम जो पॉइंटर कांस्टेंट है और हमेशा सबसे पहले एलिमेंट का एड्रेस कंटेन करता है। इस चीज को कैसे प्रूफ करते हैं और कैसे इसका प्रोग्राम बनाते हैं मैं समझाता हूं। देखो, सबसे पहले आपके सामने ये ब्लैक बोर्ड पे जो बना हुआ है पॉइंटर वर्सेस एरे के अंदर एक एरे बनाया है, ये है आपके सामने, और एक बनाया है पॉइंटर। एरे के अंदर मैंने पांच एलिमेंट रखे हुए हैं, 11, 22, 33, 44, 55। जब इस तरह से डिक्लेयर किया गया होगा तो एरे ऐसे डिक्लेयर हुआ होगा, मेमोरी में एलोकेट हुई होगी स्पेस, और 0, 1, 2, 3, 4 इन पे एलिमेंट सेट हुए होंगे, 11 यहाँ, 12, 22 यहाँ, 33, 44, 55, ठीक है। सारे एलिमेंट्स जब सेट हो गए तो उसके बाद क्या हुआ कि अब बात आती है इनके एड्रेसेस बनने की। तो एड्रेसेस जो बनते हैं, पहले एलिमेंट का जो भी एड्रेस बनता है, अगर हम बात करें तो अगर चार चार के इंक्रीमेंट पे इंटीजर में बनाता है एड्रेस, तो चार चार के इंक्रीमेंट में जो बनेंगे, देखो इसका अगर मान लो ले लेते 65,524, सबसे पहले वाले का एड्रेस मान लेते हैं, ठीक है। तो उसके बाद क्या होगा, इसका एड्रेस कितना बनेगा 28, इसका 32, ऐसे करके बढ़ता रहेगा। तो बात आएगी कि ये अगर बढ़ता रहेगा तो इन्हें कैसे देखेंगे, वो तो हमने आ, देख ही लेना है। लेकिन बात यह है कि ये वाला जो 65,524 जो है ये कहाँ स्टोर होता है। तो देखो एक पॉइंटर अगर मैंने PTR equal to M M percent A R R zero लिखा, बहुत अच्छे से आपको क्लियर होगा ये कि अगर मैंने सपोज करो ये वाली चीज लिखी, दिख रही है, तो इसमें क्या लिखा हुआ है, इसमें लिखा है pointer PTR equal to M percent A R R zero, यानी कि ए आर आर जीरो एक वेरिएबल है। कौन सा, पहला इलेवन, इलेवन के लिए उसने कहा 11 का एड्रेस जाएगा किसमें, पीटीआर में। तो PTR will contain now 65,524। मैं यहां लिख देता हूं P T R equal to address of A R zero मतलब sixty five thousand five hundred twenty four. Okay, बिल्कुल, ये तो आपकी समझ में बहुत अच्छे से आ रहा है अब, क्योंकि मैंने पढ़ाया हुआ है। अब बात आती है कि अगर इसमें से देखो, जैसे अगर कहीं पे आप लिखते हैं x equal to five into hundred upon hundred, तो ये खूब मैथमेटिक्स में पढ़ा होगा, ये दोनों आपस में कैंसिल आउट हो जाते हैं, यानी कि डिवाइड और मल्टीप्लाई कैंसिल आउट हो जाते हैं, और वैल्यू क्या बनती है, अकेली यही बैठती है जो हमें मिली थी। ठीक है, बिल्कुल वैसे यहां पे भी एम्परसेंड और जो इंडेक्स एरे का होता है वो क्या होता है, ये दोनों आपस में कैंसिल आउट हो जाते हैं, ये दोनों कैंसिल, लेकिन सिर्फ और सिर्फ तब जब जीरो हो, इंडेक्स जीरो। अगर इंडेक्स वन या टू होगा it will not be possible, never possible. तो इस समय पे अगर देखो PTR equal to ARR आ गया, अगर ये दोनों कैंसिल आउट होते हैं तो PRR, PTR equal to ARR हो गया, जो मैंने यहां लिखा पीटीआर इक्वल टू एआरआर। अगर ये बात ठीक है तो इसका मतलब ये हो गया जो मैंने कहा वो ठीक हो गया, क्योंकि इसके रखने पे पैंसठ हजार पांच सौ चौबीस इसके अंदर जो आया वो पीटीआर के अंदर अभी भी आएगा, क्योंकि ARR is the name of array. देखो ARR is what, it is the name of array, और name of array can contain the address of very first element. तो ये था पॉइंटर वर्सेस एरे। इसको प्रूव करने का मतलब यहाँ पे कटता है, ये मैंने बताया लॉजिकली, लेकिन अगर ये प्रोग्राम चलेगा तो आपको और भी अच्छे से समझ में आएगा कि ये वाकई में ऐसा होता है। देखते हैं स्क्रीन पे आपके अब डेप सी प्लस प्लस के अंदर हमें एक प्रोग्राम मिल गया जिसमें मैंने लिखा है एक एरे है जो फाइव एलिमेंट्स को कंटेन किए हुए है, 11, 22, 33, 45 और 55। अब क्वेश्चन ये है कि पीटीआर में मैंने x, x zero का एड्रेस कंटेन किया है, वो दिख रहा है आपको, ठीक है, और प्रिंट किया। तो इस समय पे अगर मैं प्रिंट करूंगा तो क्या आएगा, 11 आएगा, क्योंकि it PTR contains the address of 11, और पीटीआर पे रखी हुई देखो एस्ट्रिस्क पीटीआर, मतलब पीटीआर पे रखी हुई वैल्यू क्या है, 11, तो वो प्रिंट हो जाएगी। देखें कैसे, देखो 11 प्रिंट हुई। अब मैंने कहा कि अगर आप इन दोनों को कैंसिल आउट कर देते हैं, देखो इसको यहां से मैंने इसको कैंसिल किया और इसको कैंसिल किया, इन दोनों को कट कर दिया। अब बचा पीटीआर इक्वल टू एक्स। इसका मतलब अगर ये चलता है तो मेरी बात सही हो जाएगी जो मैंने आपको कॉन्सेप्ट अभी बताया, बिल्कुल चल गया, इसका मतलब कॉन्सेप्ट एकदम राइट था। अगर कोई आपसे कहे कि ये चीज आ, क्या वन के साथ भी पॉसिबल है, मैं यहाँ पे वन लिखता हूं तो एड्रेस जो आएगा इस समय पे 22 का होगा और 22 ही स्क्रीन पे प्रिंट होगा। क्या इन दोनों को कैंसिल करने पे 22 आएगा? नेवर। क्यों? क्योंकि इट इज अ कांस्टेंट। तो अब तुम बिल्कुल साफ कह सकते हो the name of array is x, क्या है, name of array is the pointer constant. Constant, ध्यान दें, constant, constant will that will not, that will contain the address of very first element of array. अब इसका एक एप्लीकेशन सिंपल सा लेके चलते हैं जिसमें मैं आपको कई चीजें बताने जा रहा हूं।
एप्लीकेशन कुछ इस तरह से है, एलिमेंट्स यही होंगे और ये पांचों एलिमेंट मैं प्रिंट करने की कोशिश करूंगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, देखो अगर मैंने ये प्रोग्राम बनाया, उल्टा कर दिया, एक सेकेंड, अगर मैंने ये प्रोग्राम आपको चलाया, देखो पहली लाइन, सिर्फ एक लाइन चलाने की बात करूं, ये लूप के अंदर है, ये मान के चलें आप, ठीक है ना। ये तो सारी लाइनें मैंने कैंसिल कर दी है, कमेंट आउट कर दिए, ठीक है। इनको हटा के बस पहली लाइन चलानी है जिसमें लिखा है value is equal to P percentage D PTR plus I, यानी कि star PTR plus I, star मतलब एस्टेरिस्क पीटीआर मतलब value at PTR plus I, I जोड़ेगा। सोचो इसका आउटपुट क्या आएगा। तो देखो सबसे पहली बात ये पीटीआर में है क्या, एक्स, एक्स मतलब एड्रेस ऑफ 11, एड्रेस ऑफ 11 है तो 11 के एड्रेस पर रखी हुई वैल्यू यानी कि 11 में 0 जोड़ेगा, 1 जोड़ेगा, आई जोड़ेगा, 0 1 2 3, तो 11 12 13 14 15, इसका आउटपुट आना चाहिए 11 12 13 14 15। देखो ऐसे ही आया है, तो यानी कि मैं चाह रहा था कि ये सारे एलिमेंट प्रिंट हो जो नहीं हो रहे। क्यों? क्योंकि कारण है भाई, हमने पीटी एड्रेस में इंक्रीमेंट नहीं किया है कि अगले वैल्यू पे पहुंच जाएं, हमने इंक्रीमेंट किया है एड्रेस पे रखी हुई वैल्यू के अंदर। बस इसी चीज को यहां से हटा के दूसरी लाइन चलाने की कोशिश करते हैं। देखो इसमें मैंने इसको ब्रैकेट के अंदर कर दिया है पीटीआर प्लस आई। इसका मतलब ये हुआ कि पीटीआर प्लस आई, पीटीआर पहले का एड्रेस है, आई मतलब जीरो इंक्रीमेंट का, दो का, वन का, थ्री का, ऐसे करके इंक्रीमेंट करता जा रहा हूं। तो एड्रेस में इंक्रीमेंट है तो ये हर एड्रेस पे रखी हुई वैल्यू बताए 11, 22, 33, 44, 55। ठीक है, देखो 11, 22, 33, 45, बिल्कुल 44, 55 आ गया। ठीक है, तो इस तरह से हम कहेंगे कि ब्रैकेट लगाने और ना लगाने का कितना बड़ा फर्क पड़ता है। अब इस वाली लाइन को चला के देखते हैं जिसमें हमने जिसमें हमने एस्टेरिस्क एक्स प्लस आई लिखा है। एक्स मतलब पीटीआर की वैल्यू एक्स, पीटीआर और एक्स तो बराबर है क्योंकि ये ये वाली लाइन कहती है, देखो कहती है, तो फिर इसका मतलब इसका एड्रेस क्या आएगा 11, 12, 13, 14, जो इस लाइन का आया था। ठीक है, बिल्कुल ऐसे ही आ रहा है। ठीक है, अब आगे बढ़े, देखो इसके बाद ये वाला है, ये बिल्कुल x प्लस आई मैंने ब्रैकेट में डाल दिया, बिल्कुल वैसे के वैसे ही होगा 11, 22। ठीक है, मतलब फर्स्ट, थर्ड और सेकंड, फोर्थ लाइन रिजेंबल करती हैं। अगली लाइन ये है जिसमें पीटीआर को प्लस प्लस करके इंक्री इस एस्ट्रिक्स लगाया है, मतलब पीटीआर में इंक्रीमेंट मतलब एड्रेस में इंक्रीमेंट, प्लस प्लस मतलब एक, ये सब प्लस माइनस मैंने आपको पिछले वीडियो में आपको दिखाए हैं किसमें, अर्थ पॉइंटर अर्थमेटिक में, ठीक है ना।
देखो ये क्या रहा है, बिल्कुल ठीक आ रहा है, जो चाहिए था वो आ रहा है। अगले वाले में x प्लस प्लस किया है, थोड़ा सा समझने की बात यहां आएगी। X प्लस प्लस करते ही क्या होगा, ये एरर देगा, दे दी इसने एरर। और पता है ये क्या कहता है, ये ये कहता है x is a pointer constant that can not be incremented. और आप इंक्रीमेंट करने बैठे हुए हैं, इंक्रीमेंट हो कैसे सकता है, constants can never be incremented, ये हमने आपको अच्छे से बताया, ठीक है। ये एरर बन जाती है, इसको कह दो ई आर आर एरर, ठीक है। अगली लाइन, अब आपको एड्रेस शो करूंगा मैं। देखो पीटीआर प्लस आई यानी कि पहले का एड्रेस जीरो जोड़ने पे, वन जोड़ने पे अगले का एड्रेस, अगले का एड्रेस, ऐसे अगर प्रिंट करेंगे तो ये सारे एड्रेसेस प्रिंट करेगा, ठीक है। देखो बिल्कुल कर रहा है, 36 फिर 40 यानी कि 4 4 के इंक्रीमेंट पे एड्रेसेस शो कर रहा है। अगला x प्लस आई, ये भी बिल्कुल सेम वही काम करेगा, ठीक है। इसके बाद पीटीआर प्लस प्लस अगर करें ये भी वही काम करेगा बिल्कुल। और इसके बाद x प्लस प्लस, अब आप बताओ क्या करेगा, क्या करेगा, कुछ भी नहीं करेगा, एरर आएगी। क्यों आई एरर, क्योंकि x एक कांस्टेंट है, ठीक है ना। तो इस तरह से आप क्या होगे कि ये सारे मैंने जो चला के दिखाए डिफरेंट एप्लीकेशंस हैं, वो कैसे पॉइंटर में इंक्रीमेंट करके हम एरे की वैल्यूज को चेक कर सकते हैं। ये था हमारा सारा पॉइंटर वर्सेस एरे, और आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब अगली वीडियो में मैं लेके चलूंगा आपको पॉइंटर विद फंक्शन, यानी कि पॉइंटर के साथ फंक्शंस को कैसे यूज किया जाता है और फंक्शन में पॉइंटर कैसे पास किए जाते हैं, कैसे रिटर्न किए जाते हैं। Wish you good luck.